रोज़ रोज़ हम एक ही तरह से सब्ज़ी बनाते रहते हैं तो खाने का मन नहीं करता, लगता है कि कुछ और खाएँ, अच्छा खाएँ। तो आज मैं आप लोगों के साथ वही बेसिक नॉर्मल वाली सब्ज़ी बहुत ही अलग तरीके से बनाना बताऊंगी, जिसे कि घर वाले खा कर के बार बार बोलेंगे कि आप इसी तरह से सब्ज़ी बनाइए, इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट बन कर के तैयार होती है।
क्या कर रहा बाबू? एप्पल किसको दे रहा है? पापा को दे रहा है।
तो सबसे पहले मैं यहाँ पर बनाऊंगी लोबिया की फली और आलू की सब्ज़ी। लोबिया को इंग्लिश में लॉन्ग बीन्स बोलते हैं, वैसे हमारे तरफ इसे बरबट्टी, घंगरा बोलते हैं। और इधर बैंगलोर में बहुत ज़्यादा लंबा लंबा मिलता है, हमारे तरफ तो छोटा छोटा होता है देसी वाला। और इसे खाने के इतने सारे बेनिफिट्स हैं, बहुत ही हेल्दी सब्जी है, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट भी लगती है खाने में। ये ब्लड प्रेशर, शुगर को कंट्रोल करता है, साथ ही साथ डाइजेस्टिव सिस्टम को भी बहुत ही अच्छा बनाता है। और अगर आपको वेट लॉस में खाना है ना तो ये सब्ज़ी आप खा सकते हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद वाली है। तो मैंने यहाँ पर 250 ग्राम लोबिया लिए हैं, उसे मैंने लंबा लंबा काट लिया है, मतलब छोटे छोटे टुकड़ों में, सॉरी। और साथ ही मैंने यहाँ पर चार नए वाले आलू लिए, ये छोटे छोटे साइज़ के हैं, तो मैं इसे राउंड राउंड में ही कट कर रही हूँ। हल्का सा थिक ही काटा है, बहुत ज़्यादा पतला पतला नहीं काटेंगे। और नए आलू है ना, नहीं तो ये बहुत जल्दी गल जाएंगे। और मैंने ना आलू को छीला नहीं है, आप चाहें तो छील भी सकते हैं। वैसे स्किन इसकी बहुत पतली थी तो मैंने इसे ऐसे ही काट दिया है। अब मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, दोनों चीज़ों को मैंने अच्छे से धो लिया है। वैसे मैंने आलू को पहले भी धोया हुआ था, सारा पानी निकाल लेंगे। कढ़ाई मैंने एक टेबल स्पून के करीब सरसों का तेल ऐड किया है और यहाँ पर लोबिया और आलू को अच्छे से भुनेंगे। ये जो सब्ज़ी है ना, इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है ना, एक बार आप इस तरीके से बना करके देखिएगा। वैसे लोबिया की सब्ज़ी मैंने एक और तरीके से पहले भी बना करके शेयर की हुई है, आपने नहीं देखी तो ज़रूर से देखिएगा। और इधर मैंने एक प्याज को बारीक चॉप किया है और दो टमाटर लिए हैं। एक टमाटर को मैंने बारीक चॉप किया है और एक को मैंने बड़े-बड़े साइज़ में काटा है। साथ ही मैं इधर अदरक, मिर्च, लहसुन को कूट रही हूँ। और अगर आप लहसुन प्याज नहीं खाते हैं ना तो स्किप कर दीजिएगा, उसके बिना भी ये बनाई जाती है। और वैसे लोबिया में ना लहसुन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, खाते हो तो ज़रूर से ऐड कीजिएगा। तो ये जो बरबट्टी है ना, भुन गई है अच्छे से। आलू यहाँ पर थर्टी टू फोर्टी परसेंट पक गए हैं, तो हम इसे यहाँ पर निकाल लेंगे। और अब मैंने वापस से कढ़ाई में एक चम्मच के करीब तेल ऐड किया, क्योंकि थोड़ा सा तेल बचा हुआ था, थोड़ा सा मैंने और ऐड किया है। तेल यहाँ पर अच्छे से गर्म हो जाएगा ना तो हम इसमें डाल देंगे जीरा, साथ ही एक सूखी लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ, थोड़ा सा हींग ऐड किया है। और अदरक, लहसुन और मिर्च का जो हमने कूट करके पेस्ट बनाया था ना, वो ऐड कर देंगे। हल्का सा यहाँ पर इसे भून लेंगे। उसके साथ ही अब हम क्या करेंगे, इसमें बेसन ऐड करेंगे। बेसन ऐड करने से जो सब्ज़ी है ना, बहुत ही अच्छी बन करके तैयार होती है। जो लोबिया और आलू की सब्ज़ी है जनरली थोड़ी सी अलग-अलग सी लगती है। अगर आप एक से डेढ़ चम्मच इसमें बेसन ऐड कर देंगे तो बहुत ही अच्छी लटपटी सी सब्ज़ी बन करके तैयार होगी।
बेसन हल्का सा जब भुन जाए ना तो हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। साथ ही जो बेसिक वाले मसाले होते हैं ना वो मैंने ऐड किया है, हल्दी, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, ये कश्मीरी लाल मिर्च है। और एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर किचन किंग ऐड किया है। खाते हो तो ऐड कीजिएगा, अदरवाइज़ स्किप कर सकते हैं, नहीं तो जो किचन किंग है ना उससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। मसाले यहाँ पर थोड़े से भुन गए थे तो मैंने इसमें टमाटर ऐड कर दिया है और नमक और साथ ही थोड़ी सी कसूरी मेथी। जो टमाटर को बारीक चॉप किया था ना वही ऐड किया है, बड़े साइज़ वाला हम बाद में ऐड करेंगे। और यहाँ पर टमाटर को अच्छे से गलने तक यहाँ पर इसे भून लेंगे। मैंने यहाँ पर तीन चम्मच के करीब दही लिया है। दही यहाँ पर खट्टी नहीं है, इसे अच्छे से फेंट लेंगे। फ्लेम को एकदम लो रखेंगे और जो टमाटर है अच्छे से मसी हो जाएंगे ना तो हम दही को ऐड करेंगे। दही डालने से ये सब्ज़ी काफ़ी ज़्यादा रिच बनती है और टेस्ट में भी बहुत ही ज़्यादा लाजवाब हो जाती है। और थोड़ा खट्टा रहता है ना तो और भी अच्छा लगता है खाने में, मतलब थोड़ी सी <laughs> सब्ज़ी खट्टी रहती है, दही खट्टा नहीं लेना है। उसके बाद हमने जो आलू और बरबट्टी भून के रखी थी ना वो ऐड कर देंगे और जो टमाटर बड़े-बड़े साइज़ में काटा था ना वो भी ऐड करेंगे। एक बार मिक्स करने के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया है। लटपटी सी सब्ज़ी बनाऊंगी मैं, बहुत ज़्यादा ग्रेवी वाली नहीं। अगर आप ग्रेवी वाली पसंद करेंगे ना तो थोड़ा सा ज़्यादा पानी ऐड कीजिएगा। फ्लेम को एकदम लो कर देंगे और ढक करके इसे पकाएंगे जब तक कि जो आलू है ना थोड़े से सॉफ्ट ना हो जाए। और अभी मैं बनाऊंगी करेले की सूखी सब्ज़ी। तो ये जो है ना करेले वाली सब्ज़ी बहुत ही अलग सी लगती है खाने में और इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है ना कि जो लोग करेले नहीं पसंद करते हैं, नहीं खाते हैं ना, उन्हें भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। एक बार आप बना करके देखिएगा। तो बहुत लोग क्या करते हैं ना, करेले का कड़वापन निकाल देते हैं, लेकिन फिर करेला खाने का कोई फ़ायदा नहीं हुआ। मेरे अकॉर्डिंग मैं बिल्कुल भी निकालना पसंद नहीं करती हूँ। और अगर आप करेले का कड़वापन निकालना चाहते हैं तो हल्का सा नमक ऐड कर दें, उसके बाद आप इसका सारा पानी निचोड़ दें, उसके बाद ये प्रोसेस कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो चम्मच के करीब चावल का आटा, साथ ही हल्दी, धनिया पाउडर, नमक, लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच भर के आमचूर और दो चम्मच मैंने यहाँ पर सफ़ेद वाले तिल ऐड किए हैं। तो जो चावल का आटा है ना उससे जो करेले हैं ना बहुत ही अच्छे क्रिस्पी बन करके तैयार होंगे। और हल्का सा पानी ऐड कर रही हूँ मैं और इसे ना मिक्स कर लेंगे। तो इसे बहुत ज़्यादा पानी ऐड करके बिल्कुल गीला सा नहीं करना है, हल्का हल्का क्रमली सा टेक्सचर इसका आना चाहिए। एक बार ये बना करके देखिएगा, बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। इससे कड़वेपन को बिल्कुल मत हटाइएगा, उसे खाने से ही फ़ायदा है करेले खाने का। तो यहाँ पर जो बरबट्टी और आलू की सब्ज़ी है ना उसे पकते हुए पाँच से सात मिनट हो गए थे। सारा पानी अच्छे से यहाँ पर सूख गया था और जो आलू है ना वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। आप लोबिया तो बनाते ही होंगे घर में, मतलब बरबट्टी, एक बार इस तरीके से बना करके देखिएगा, आप उंगलियां चाट जाइएगा। मेरा ये दावा है, इतनी ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होती है।
रोटी के साथ खाइए, राइस के साथ खाइए, बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगती है। लास्ट में मैंने इसमें बारीक कटा हरा धनिया ऐड किया है। आप चाहें तो यहाँ पर छोटा चम्मच गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं, बट मैंने नहीं किया। ये ऐसे ही बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है खाने में। तो सब्ज़ी इधर तैयार हो गई है। अब हम करेले को भून लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक छोटा चम्मच सरसों का तेल ऐड किया। अच्छे से इसे धुआं उठने तक गर्म होने देंगे। उसके बाद जो हमने करेले मिक्स करके रखे थे ना, उसे हम ऐड कर देंगे। और जो यहाँ पर करेले हैं ना, उसे लो फ्लेम पे भूनना है, तो इसे ढक ढक करके लो फ्लेम पे भूनते रहिएगा तो ये बहुत ही अच्छे से पक भी जाएंगे और बहुत ही क्रिस्पी भी लगेंगे खाने में। तो मैंने यहाँ पर करेले को बीच बीच में मैं चलाती रह रही हूँ और साथ ही मैं इधर आटा गूँथ रही हूँ रोटी बनाने के लिए। आज मैं राइस नहीं बना रही हूँ। और आपको यहाँ पर जो करेले हैं ना, उसे पकाने में आठ से दस मिनट लग जाएंगे। बिना पानी डाले ही आप इसी तरह से ढक ढक करके मतलब चलाते रहिएगा बीच बीच में, बहुत ही अच्छे से तैयार हो जाता है, एकदम क्रिस्पी लगती है खाने में। और स्वाद तो आप पूछिए ही मत, एक बार ट्राई करके देखिएगा तो आपको पता चलेगा। और इधर मैं रोटियां बना रही हूँ और अव्यू ना आज स्कूल नहीं गया है, मतलब लास्ट दो दिन से, क्योंकि उसे थोड़ा सा जुकाम था, वो नहीं जाना चाह रहा था तो मैंने उसे नहीं भेजा। और आज मेरी वो पूरी हेल्प कर रहा है लंच बनाने में। और रोटियों को रैप करने के लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ Oddy Uniwrap, क्योंकि हंड्रेड परसेंट इको फ्रेंडली है, नॉन स्टिकी है और रीयूजेबल भी है। और आज अव्यू बोल रहा है सारे काम उसे ही करने हैं, उसे बहुत ज़्यादा इस तरह से तंग करने में मज़ा आता है। अव्यू को दो दिन से सर्दी हुई है तो वो स्कूल नहीं जा रहा है, इसीलिए वो बहुत ज़्यादा बदमाशियाँ कर रहा है।
क्या कर रहा बाबू? एप्पल किसको दे रहा? पापा को दे रहा है।
वो जनरली घर पे नहीं रहता है जब आशीष ऑफिस जाते हैं, तो अभी फ़िलहाल क्योंकि उसका स्कूल साढ़े आठ बजे रहता है, आशीष दस बजे के अराउंड पे जाते हैं और वो काफ़ी हेल्प कर रहा है मेरी।
लो बैग दे दो बेटा पापा का। Thank you.
कैसी लगी आप सबको आज की lunch box की रेसिपी ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। दोनों ही सब्जी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, आप एक बार ज़रूर से घर में ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। और मैं मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।
Go away. Away.